So hello YouTube family, welcome करते हैं आप सभी का Dileep Gaming में। सो गाइस यार, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं जो इलाइट पास आया हमारा जून मंथ का, जैसे कि सीजन थर्टी सेवन elite pass आया है, इसका मैं आपको फुल रिव्यू करके दिखाऊंगा क्या कुछ अच्छा है एंड इसका मैं रेटिंग भी आपको दिखाऊंगा। ओके सो गाइस यार, इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो इलाइट पास आया हमारा जून मंथ का, ये हमको डिस्काउंट में मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, और मिलेगा तो उसका रीज़न बताऊंगा और नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा उसका रीज़न बताऊंगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है आप सभी के लिए, सो वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लेना, पाँच दस मिनट का टाइम निकाल के ज़रूर से देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा मेरे भाई। ओके बट यार इससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। आखिर हमको सीजन थर्टी सेवन इलाइट पास के अंदर डिस्काउंट देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल मिलेगा। तो चलिए गाइस मैं आप सभी को बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपका ना इलाइट पास का रिव्यू करके दिखा देता हूँ एंड उसके बाद में इसका डिस्काउंट के बारे में बात करूँगा। ओके तो फर्स्ट में गाइस हम लोग यहाँ पर इलाइट पास के अंदर आते हैं तो भाई हमको यहाँ पर एक मोस्ट ट्रक की स्किन देखने को मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी है, मतलब अच्छा लग रहा है मेरे को गाइस। ओके ये भी अच्छा है। और इधर है गाइस यार बैनर है, तो सॉरी गाइस बैनर नहीं है। और यहाँ पर है गाइस ये हमारा लोगो, ओके बैनर है, बैनर टाइप का। और यहाँ पर है फीमेल बंडल का जो जर्सी बोलते हैं, है ना। और यहाँ पर है वेपन रॉयल। चलो इसके बाद छोड़ो भाई, अपन खास खास यहाँ पर चीज़ें बता देते हैं आपको। ये रहा फीमेल बंडल। ओके सो काफ़ी अच्छा दिख रहा मेरे को तो भाई, मतलब ये बंदी भाई, मतलब आप लोग देख सकते हो भाई यार, इतना भाई सेक्सी कर ले भाई। <laughs> भाई देखो भाई कितना ओपी है बंडल यार, है ना। चलो गाइस मैं अभी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक छोटा वाला जो शॉटगन होता है उसका स्किन है। एंड गाइस यहाँ पर आता है बैकपैक जो कि काफ़ी अच्छा है गाइस। ओके काफ़ी अच्छा है गाइस बैकपैक। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जोर से बता देना। मुझे तो लग रहा है कि इस लेवल टू का इस तरह का देखने को मिलेगा। चलो ये भी ठीक है, लेवल वन का ये है, लेवल थ्री का काफ़ी मस्त है। ओके तो अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं हमारा जो बैनर है इस टाइप का, ये बैनर भी काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को। और ये है हमारा एम पी फाइव का स्किन जो कि सीजन थर्टी सेवन elite pass के अंदर आया है। और यहाँ पर है ये रहा गाइस अवतार। ओके अवतार भी काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को गाइस। ओके और यहाँ पर जो इमोट है गाइस, ये इमोट मेरे को इतना अच्छा लगा गाइस, मतलब क्या ही बोले। और इस इमोट का नाम होने वाला है गुड गेम। तो भाई देखो अगर आपका गेम अच्छा गया हो, यानी कि आप लोगों ने लास्ट में बुया निकाल लिया, तो भाई ये इमोट दिखाने दिखा सकते हो आप लोग, और बंदे को कोई वो नहीं होगा। ओके आपसे कंट्रोवर्सी नहीं करेगा क्योंकि इस इमोट का नाम ही है गुड गेम। अगर आपका गेम अच्छा गया तो भाई ये इमोट बता सकते हो आप लोग को, आप लोग बता सकते हो। ओके तो भाई ये इमोट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़ोर से बता देना आपको क्या लगता है, ओके। तो अभी मैं बात कर लेता हूँ आगे। यहाँ पर है इसके बोर्ड, ऐसा लग रहा है मेरे को, है ना, इसका बोर्ड है, सर्फ बोर्ड बोलते हैं, वही लग रहा है मेरे को, हाँ वही है। तो काफ़ी अच्छा है ये भी। और आगे चलते हम लोग, इधर है स्टोन पड़ा है एक इवोल्यूशन स्टोन, लेकिन अभी आता है यहाँ पर लूट बॉक्स, जो कि गाइस आप लोग देख सकते हो गाइस, बीच में देख सकते हो गाइस क्या कुछ मतलब घूम रहा है अंदर के साइड में, है ना। फेमल और मेल बंडल का जो आ, एक क्या बोलते हैं इसको, हाँ पता नहीं क्या बोलते हैं, लेकिन भाई देख सकते हो यार इसका लुक कितना अच्छा देखने को मिल रहा है यार, है ना। अभी मैं बात कर लेता हूँ आगे और चलते हैं। यहाँ पर आप लोग को आ, मेल बंडल देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। और इस मेल बंडल का नाम होने वाला है प्रिंस एफ्टर डार्क बंडल। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गाइस, और ना यहाँ पर इसके हेयर है जो कि काफ़ी अच्छा लग लग भी रहा है, इतना भी काफ़ी अच्छा नहीं है लेकिन मुझे लगता है अच्छा है, ओके। और अभी यहाँ पर देख सकते हो स्विच, और यहाँ पर देख सकते हो कि इसका पेंट आप लोग देख सकते हो पेंट, है ना। अभी गाइस यहाँ पर देख सकते हो इसका शर्ट, ओके, यानी कि जैकेट बोल सकते हैं, जैकेट तो नहीं है शर्ट ही बोलते हैं, है ना। तो काफ़ी अच्छा है गाइस, ओके। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताना मेरे भाई। और गाइस हाँ, अगर आप लोग गाइस फ्री में डायमंड लेना चाहते हो और अगर आपके मन में भी ये सोच आती है कि हम लोग फ्री में डायमंड कैसे ले, तो भाई मेरा डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है और इस उस लिंक से एक ऐप को डाउनलोड करना है विंजो गोल्ड, ओके। और उसमें गाइस आपको अगर मेरी लिंक से आप लोग डाउनलोड करते हो तो आपको मिलेगा पचास रुपये, वो भी गाइस रेफर करने से, ओके। और आप उससे गाइस अब गेम खेल सकते हो और गेम खेल के गाइस काफ़ी सारा पैसा अर्न कर सकते हो और डायमंड भी परचेस कर सकते हो। और विंजो गोल्ड के अंदर आपको एक फीचर्स भी देखने को मिलेगा जिसमें गाइस आप लोग मतलब डायमंड डिस्काउंट में ले सकते हो, ओके। और एवरी डे गाइस तीन गिवे होते हैं डीजे आलोक के विंजो गोल्ड के अंदर। और गाइस आप लोग एक दिन में गाइस थर्टी थाउजेंड डायमंड जीत सकते हो। तो गाइस काफ़ी अच्छा मतलब ऐप है, आप लोग जाके डाउनलोड करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ओके। तो अभी बात कर लेते गाइस डिस्काउंट के बारे में, ओके। तो अभी आप लोग मेरा वीडियो डिस्काउंट के बारे में ही देख रहे होंगे, मतलब भाई डिस्काउंट कब दिखाओगे, मतलब कब आएगा, कैसे आएगा, है ना। तो भाई वीडियो पर इतना देखने के लिए भाई आपको दिल से थैंक यू यार, है ना, क्योंकि आप लोग अभी भी वीडियो पे बने रहोगे और बने रहे होंगे। तो गाइस अभी मैं आपको बता देता हूँ, देखो इलाइट पास के अंदर डिस्काउंट तब आता है जब इलाइट पास थोड़ा अच्छा नहीं हो। अगर बंदों का अगर रेटिंग बोले तो बंदों का अगर रेटिंग मिलेगा तीन या चार, ओके, तीन या चार स्टार या फिर तीन या चार, चार पॉइंट नाइन ऐसा कुछ पॉइंट मिलता है ना स्टार रेटिंग, तो भाई डिस्काउंट देखने को मिलता है। यानी कि मैं आपको बोल देता हूँ साफ साफ, फाइव पॉइंट वन टू या फाइव पॉइंट फाइव रेटिंग पे आपको जो इलाइट पास होता है वो डिस्काउंट में देखने को मिलता है। अगर ये इलाइट पास अच्छा नहीं होता है, मतलब इसके अंदर अगर इमोट नहीं होगा तो आपको हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट देखने को मिलता है। अगर इस इलाइट पास के अंदर इमोट वगैरह नहीं है और काफ़ी सारे बंदों का यहाँ पर रेटिंग रेटिंग की बात करी जाए तो अगर रेटिंग 5.5 हो तो गाइस यहाँ पर जो डिस्काउंट है हमको देखने को मिलता है हंड्रेड परसेंट। अगर गाइस इलाइट पास के अंदर अगर इमोट वगैरह अच्छा है और बंडल्स वगैरह भी अच्छा है, इसके अंदर जो रिवार्ड्स है वो भी अच्छा है, तो भाई आप लोग सोच सच सोच सकते हो कि गाइस अगर अच्छा रिवार्ड्स होता है और कुछ बंडल भी अच्छे होते हैं और उसके अंदर एक इमोट भी दिया जाता है तो भाई गरेना हमको डिस्काउंट नहीं देता है। ओके, क्योंकि गरेना भी हमसे मतलब बहुत सारा पैसा अर्न करना चाहता है, पता नहीं यार गरेना भाई मतलब क्या ही बोले यार, गरेना की बात छोड़ो भाई, वो बहुत बड़ा कंपनी है यार, है ना। और गाइस अभी आप लोग को समझ में आ ही गया होगा कि मैंने क्या बोला है। देखो अगर इलाइट पास के अंदर अच्छा सा रिवार्ड्स होगा तो इलाइट पास डिस्काउंट में नहीं मिलता, और इलाइट पास के अंदर अच्छा रिवॉर्ड्स नहीं होता, जैसे इमोट नहीं होता, बंडल अच्छा खासा नहीं होता, तो हमको इलाइट पास के अंदर डिस्काउंट देखने को मिलता है। ये मैं हर बार यहाँ पर देखता हूँ ऐसे, और हर बार मैं यहाँ पर ऐसा देखते आ रहा हूँ। ओके, तो आई होप आप सबको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकॉन ऑल पे सेलेक्ट कर देना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको इवेंट्स अपडेट्स की फुल डिटेल के साथ वीडियो मिलती है। तो सब्सक्राइब कर लेना, पास में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। चलिए हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।